Hello friends, welcome to our YouTube channel Robin Boutique. दोस्तों आज की जो वीडियो है एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। हमारे किसी सब्सक्राइबर ने मुझे ये बोला है कि भैया प्लीज़ हमें कोई ऐसी पैंट बताएं जिसके अंदर पूरे में इलास्टिक लगती है। तो दोस्तों आज की जो वीडियो में मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ कि पूरे में इलास्टिक किस प्रकार से लगाई जाती है। ये जो पैंट है बहुत आसान तरीके से कट जाती है और इसे बनाना भी बिल्कुल आसान होता है दोस्तों। और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं, अगर आप स्टिचिंग का शौक रखते हो तो आप हमारा ऑनलाइन स्टिचिंग कोर्स ज्वाइन कर सकते हो। स्क्रीन के ऊपर आपको दो नंबर दिखाई दे रहे होंगे, इन नंबर पर कॉल करके आप पूरे कोर्स की डिटेल्स ले सकते हो। और आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो। इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिसमें आपको हमारी नई नई रील्स देखने को मिलेंगी। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो और सीख लेते हैं कुछ नया। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हो मेरे पास ये जो टोटल फैब्रिक है ये है सवा दो मीटर कपड़ा। अब दोस्तों सवा दो मीटर कपड़े में से आपको बनानी है पैंट। किस प्रकार से कपड़े को बिछाना है ये देखिए आप देख सकते हो। सबसे पहले हम इसके काटेंगे फ्रंट वाले पार्ट, और कपड़े को आपको बिछाते समय ये चीज़ ध्यान रखनी है कि ये देखिए इस तरह से कपड़े को मैंने बिछाया है। ये जो किनारे वाले हिस्से हैं ये देखिए आपको रखने हैं अपनी तरफ, और जो उसका बंद वाला हिस्सा है वो आपको रखना है उस तरफ। इसको अच्छी तरह से बिल्कुल बराबर रख लें, सेट कर लें। और इसके बाद दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि ये जो पैंट है इस पैंट का जो मेजरमेंट है वो क्या है। तो इसका जो मेजरमेंट है दोस्तों मैं लिख रहा हूँ इस जगह पर, ये देखिए इसकी जो लंबाई है वो है सैंतीस इंच तैयार, कमर है वो है बत्तीस, इसका जो हिप साइज़ है वो है छत्तीस इंच, इसका जो थाइज़ है वो है इसका ट्वेंटी टू, और इसका जो बॉटम है नीचे से वो है बारह इंच। टोटल पाँच ही मेजरमेंट की ज़रूरत होती है। अब फ्रेंड्स सबसे पहले आपको करना है क्या है, सबसे पहले आपको नीचे की तरफ एक निशान लगाना है इस तरह से। ये देखिए इस निशान का मतलब ये होता है अगर कहीं से कपड़ा आपका छोटा बड़ा हो तो आप उसको बिल्कुल बराबर कर सकते हो। जैसा कि आप देख सकते हो ये जो मैंने निशान लगाया है इस निशान का मतलब ये है कि कपड़ा अगर कहीं से छोटा बड़ा है तो उसको आप बिल्कुल बराबर करें। कहीं से देख देख सकते हो आप छोटा बड़ा कपड़ा होता है तो इस निशान से बिल्कुल आपको बराबर कटिंग करनी होती है। नीचे से फोल्ड करने के लिए आप दो इंच या फिर ढाई इंच नीचे से ले सकते हो। तो मैं इसमें लूँगा नीचे से ढाई इंच, ये देखिए तो ढाई इंच पे आपको नीचे से निशान लगाना है फोल्ड करने के लिए। इस प्रकार से सीधा इसको खींच लें। इसके बाद फ्रेंड्स इतना काम करने के बाद अब आपको जरूरत पड़ेगी इसकी लंबाई की। तो लंबाई का मेजरमेंट इसका दोस्तों सैंतीस इंच है। तो आप देखिए किस प्रकार से निशान लगाऊंगा मैं। यहाँ से आपको लेना है सैंतीस, ये देखिए सैंतीस इंच, सीधा एक निशान लेना है आपको सैंतीस इंच पर इस प्रकार से। क्योंकि दोस्तों ये जो पैंट मैं बना रहा हूँ इस पैंट में पूरे में इलास्टिक लगानी है, आगे बेल्ट पीछे Elastic Wali Pant ये नहीं है, तो इसका फार्मूला थोड़ा सा चेंज होता है उस पैंट के अकॉर्डिंग। तो बिल्कुल सीधा आपको निशान लेना है। अब यहाँ से यहाँ तक जो टोटल ये सैंतीस इंच है ये देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक, क्योंकि इसकी लंबाई सैंतीस है। अब आपको ऊपर फोल्ड करने के लिए, क्योंकि इसमें पूरे में इलास्टिक डलेगी, तो ऊपर फोल्ड करने के लिए आपको दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लेना है। ये देखिए ये जो एक्स्ट्रा दो इंच मैंने लिया दोस्तों, ये इसको हम फोल्ड कर देंगे। अब इस प्रकार से आप देख सकते हो, अब तक जो मैंने मार्क लगाए यहाँ से लेकर यहाँ तक सैंतीस सैंतीस इंच लंबाई है। नीचे से फोल्ड करने के लिए मैंने ढाई इंच लिया, ऊपर से आप फोल्ड करने के लिए ऊपर से भी आप ढाई इंच ले सकते हो, उसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है। अब फ्रेंड्स बात करते हैं इसकी कमर की। तो कमर का फार्मूला बिल्कुल सिंपल है, कमर बत्तीस है तो बत्तीस का आपको करना है एक चौथाई, वो कितना होता है, वो होता है आठ, आठ चौक बत्तीस। ये देखिए आठ चौक बत्तीस, क्योंकि दोस्तों आगे वाला जो पार्ट है, ठीक है, अब अगर फिक्स बत्तीस कमर से इसकी कटिंग कर देते हैं तो लास्टिक कहाँ पर डालेंगे, तो लास्टिक लगाने के लिए हमें एक्स्ट्रा मार्जिन चाहिए होता है। तो आपको एक्स्ट्रा जो मार्जिन लेना है वो लेना है लगभग ढाई इंच। ये देखिए इस प्रकार से आप देख सकते हो, आठ चौक बत्तीस तो मैंने लिया कमर के लिए और ढाई इंच मैंने एक्स्ट्रा कपड़ा लिया है जो इसमें लास्टिक को हम यूज़ करेंगे। अब इसके बाद फ्रेंड्स बात करते हैं हिप साइज छत्तीस। हिप साइज़ के अकॉर्डिंग ही हमेशा जो है इसका क्रोच एरिया निकाला जाता है। तो अब आपको क्रोच एरिया कैसे निकालना है, छत्तीस का इसका जो हिप साइज है तो छत्तीस में आपको करना है एक चौथाई, वो बनता है नौ, नौ चौक छत्तीस। तो इस जगह से आपको लेना नौ इंच, नौ चौक छत्तीस, और इसके अलावा आपको इसमें लेना है डेढ़ इंच एक्स्ट्रा। ये देखिए, तो इस प्रकार से इसका क्रोच एरिया आप निकाल सकते हो। किसी भी साइज़ की आपकी पैंट हो, यही फार्मूला आपको काम करना है कि हिप साइज़ का आपको निकालना है एक चौथाई, और जितना भी एक चौथाई बनता है उसमें आपको डेढ़ इंच प्लस करना है। तो ये देखिए नौ चौक छत्तीस और डेढ़ इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया है। ये आपको नौ इंच इसी निशान से लेना है जहाँ पर आपकी लंबाई है, क्योंकि ऊपर से दोस्तों ये फोल्ड होने के बाद यहीं पर इसकी लंबाई फिक्स आएगी। तो ये देखिए नौ चौक छत्तीस और डेढ़ इंच ये ले लिया। अब इसके बाद बात करेंगे इसकी थाइज का। थाइज का जो मेजरमेंट है दोस्तों वो है बाईस इंच। तो बाईस का आधा कितना होता है, वो होता है ग्यारह। तो ग्यारह इंच पे आपको इस प्रकार से निशान लगाना है। ये देखिए अब यहाँ से लेकर यहाँ तक टोटल कितना है, यह है ग्यारह इंच। तो इसी प्रकार से आपको नीचे भी ग्यारह इंच पे ही एक निशान लगाना है। ये देखिए, और बिल्कुल बीचों बीच सेंटर में आप ग्यारह का जो आधा कितना बनता है वो बनता है साढ़े पाँच, तो साढ़े पाँच पे निशान लगाएं। अब ये जो सेंटर पॉइंट है साढ़े पाँच, इस जगह से आपको उसका बॉटम निकालना है। बॉटम इसका दोस्तों वो है बारह इंच, तो बारह का आधा कितना होता है छः, तो यानी टोटल हमें चाहिए यहाँ से छः इंच इसका बॉटम। तो ये देखिए तीन इंच इधर निशान लगा दिया और तीन इंच मैंने इधर लगा दिया, तो टोटल कितना हो गया ये, ये हो गया छः इंच। अब फ्रेंड्स ये जो मैंने निशान लगाए, इन निशानों को आपने शेप पट्टी की मदद से मिलाना है। किस प्रकार से, ये देखिए इसी प्रकार इधर। और दोस्तों अब ये जो निशान है, इस निशान को आपको नीचे लाके मिलाना है, लेकिन मिलाना किस जगह पर है, यहाँ से आपको डेढ़ इंच अंदर की तरफ लेना है, ये देखें, और इस प्रकार से इस निशान को इधर मिला दें। और यहाँ पर एक एरो का निशान बनाते हुए आपको यहाँ पर देनी है गोलाई। तो दोस्तों इस प्रकार से आप देख सकते हो जो फ्रंट वाला पार्ट है इसमें मैंने मार्किंग कर ली है। अब इस मार्किंग के अकॉर्डिंग इसकी हम करेंगे कटिंग।
तो फ्रेंड्स, फ्रंट वाले पार्ट की कटिंग हमने कर ली है। अब हम इसी के अकॉर्डिंग बैक वाले पार्ट की कटिंग करेंगे। तो ये देखिए, इस कपड़े को आपने इस प्रकार से बिल्कुल सीधा नीचे की तरफ लेकर जाना है और इस कपड़े को इसके ऊपर आपको कर लेना है सेट। फ्रेंड्स, फ्रंट वाले पार्ट की कटिंग हमेशा उसी मेजरमेंट से होती है जो आपने बॉडी मेजरमेंट लिया होता है, लेकिन जब आपने बैक वाले पार्ट की कटिंग करनी होती है उसको थोड़ा सा आपको एक्स्ट्रा काटना पड़ता है, क्योंकि अगर आप बैक पार्ट भी सेम फ्रंट वाले पार्ट के अकॉर्डिंग काट दोगे तो पैंट आपकी टाइट हो जाएगी। अब इसको कितना बड़ा काटना है ये देखिए, सबसे पहले इस निशान को आगे ले जाएँ, इधर से इसको आगे ले जाएँ। बिल्कुल सिंपल फार्मूला होता है दोस्तों, बस आपको दो इंच इधर से एक्स्ट्रा लेना होता है। ये देखिए, दो इंच इधर से, दो इंच इधर से। इसको आप शेप पट्टी की मदद से इस प्रकार से मिला सकते हो, ये देखें। और इसी प्रकार से दोस्तों यहाँ से बिल्कुल आपको बराबर रखना है, ये देखिए, और इधर से आपको बढ़ाना है दो इंच, ये देखिए दो इंच इधर से बढ़ा दिया, और ये दो इंच जो मैंने बढ़ाया है इसको आपको ला के मिलाना है इसमें इस प्रकार से। और बिल्कुल ईजी होता है, कुछ भी इसमें टेढ़ा काम नहीं है। इस तरह की पैंट की कटिंग भी आसान है और उसको सिलना भी आसान है। बस पीछे वाला जो पार्ट है आपको आगे वाले पार्ट से दो दो इंच बढ़ा लेना है, दो इंच इधर से, ठीक है, दो इंच इधर से और दो इंच इधर से। बाकी सेम टू सेम आपको उसी प्रकार से कटिंग कर देनी है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो फ्रंट और बैक दोनों पार्ट की कटिंग मैंने कर ली है और इसमें आगे प्लेट्स कभी नहीं डलती। एक चीज़ हमेशा आपको याद रखनी, जब भी आपने कोई ऐसी पैंट बनानी है जिसमें फुल इलास्टिक हो कमर में, तो उसमें आगे प्लेट्स नहीं डलती। आगे आपको ढाई इंच एक्स्ट्रा लेना है और उसके बाद जब पीछे कटिंग करनी तो आपको दो इंच एक्स्ट्रा और लेना होता है। अब दोस्तों कटिंग मैंने कर ली है, अब इसकी हम काटेंगे पॉकेट। तो फ्रेंड्स, पॉकेट काटना बिल्कुल आसान है। ये देखिए, कपड़े को डबल करना है आपको। डबल करने के बाद, क्योंकि अगर आपने एक पॉकेट काटनी एक तरफ लगानी है तो एक पॉकेट काट सकते हो, अगर दोनों तरफ पॉकेट लगानी है, क्योंकि दोस्तों इसमें हम दोनों तरफ पॉकेट लगाएंगे, तो इस प्रकार से देखिए कपड़े को आपको रखना है और दोनों पॉकेट में एक साथ कटिंग करूँगा। लंबाई लेनी है आपको लगभग पंद्रह इंच और उसकी जो चौड़ाई रखनी है वो रखनी है आपको छः इंच। तो कुल मिला के ये जो पॉकेट बनेगी आपकी लंबाई बनेगी पंद्रह और उसकी जो चौड़ाई बनेगी वो बनेगी बारह इंच, क्योंकि छः दूनी बारह। इस जगह से हल्की सी गोलाई देनी है और आप देख सकते हो फ्रेंड्स, इस प्रकार से ये जो हमारी दोनों के दोनों पॉकेट है मैंने काट ली है। फ्रेंड्स, पैंट की कटिंग हो चुकी है। अब मैं आपको बताऊंगा इसकी स्टिचिंग जो कि बिल्कुल आसान है। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको फ्रंट वाले दोनों पार्ट उठाने हैं। ये देखिए, इनको मैंने उठा लिया है। अब सबसे पहले हम करेंगे क्या, सबसे पहले दोस्तों हम इसमें लगाएंगे पॉकेट। तो पॉकेट लगाने के लिए क्या करना है, आपको पता है कि दो इंच तो ऊपर से फोल्ड हो ही जाना है। तो जब भी आपने पॉकेट लगानी है तो पॉकेट के लिए आपको निशान इस प्रकार से लगाना है। ये जो निशान है दो इंच जो फोल्ड होगा, इससे जस्ट तीन इंच नीचे आपको जाना है। ये देखिए, तीन इंच पे निशान लगाया और यहाँ से जो पॉकेट की जो दूरी रखी जाती है वो जनरली साढ़े पाँच या छः इंच रखी जाती है। इस प्रकार से आपको निशान लगाना है, ये देखिए, ठीक। अब ये जो मैंने निशान लगाए यहाँ पर आप इस प्रकार से कट लगा सकते हो। ये देखिए, अब कट लगाने से दोस्तों इधर भी हम निशान लगा लेंगे। ये देखिए, अब सबसे पहले पॉकेट कैसे लगाने ये मैं आपको बताता हूँ मशीन पर। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले पॉकेट लगाने के लिए करना क्या है आपको, ये देखिए फ्रंट के दो पार्ट हैं, एक ये वाला पार्ट है, एक रखा है मैंने साइड में। आपको एक हिस्से को उठाना है और आप देख सकते हो ये जो मैंने निशान लगाए हैं पॉकेट लगाने के लिए, इसके नीचे आपको रखनी है इस पॉकेट को। किस प्रकार से रखना है आपको इतना भी पता होना चाहिए कि दोस्तों दो इंच तो ऊपर से ये फोल्ड हो ही जाएगा इस प्रकार से ना। तो अब ये जो पॉकेट है, पॉकेट को बिल्कुल आपको इसके बिल्कुल बराबर, ये देखिए इस प्रकार से कभी नहीं रखना, थोड़ा सा नीचे की तरफ रखना। ये देखिए ये जो निशान है, इस निशान के लगभग आधा बीच में होना चाहिए। ये देखिए इस प्रकार से आप देख सकते हो। अगर आप इसको बिल्कुल बराबर रख दोगे उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, उसके लिए बस ये है कि थोड़ी सी पॉकेट फिर आपको बड़ी काटनी पड़ेगी। लेकिन इसको अगर बिल्कुल आप थोड़ा सा ऊपर रखोगे इस प्रकार से, ये देखिए ये जो निशान है दो इंच फोल्ड होगा, इसके बीच में रखना है इसको आपको इस प्रकार से, और यहाँ से आपको सिलाई स्टार्ट करनी है देखिए इस प्रकार से। और ये सिलाई लगाने के बाद दोस्तों फिर इसका नेक्स्ट प्रोसीजर मैं आपको बताता हूँ। फ्रेंड्स, सिलाई लगाने के बाद अब आपको इस प्रकार से लगाना है कट, एक इधर और एक इधर। अब ये कट लगाने के बाद अब ये जो पॉकेट वाला कपड़ा है इसको आपने इस प्रकार से फोल्ड करना है, ठीक है। फोल्ड करने के बाद ये देखिए इस प्रकार से जो मैंने कट लगाए थे, ये कट आपके इस प्रकार से बाहर की तरफ आ जाते हैं, ठीक है। बाहर की तरफ आने के बाद अब इसके ऊपर आपको लगानी है स्टिचिंग किस प्रकार से, ये देखिए फ्रेंड्स ये वाली स्टिचिंग मैंने लगा ली है। अब ये वाली स्टिचिंग लगाने के बाद अब हमें क्या करना है, ये जो पॉकेट वाला कपड़ा है इसको आपने इस प्रकार से फोल्ड करना है और आपको इस प्रकार से सिलाई नहीं लगानी, इसी का ध्यान रखना है, आपको इस प्रकार से सिलाई नहीं लगानी। अगर आप इसमें इस प्रकार से सिलाई लगा देते हो, ये देखिए आपको दिखा रहा हूँ मैं, तो नीचे से ये जो कपड़े हैं ना ये वाले, तो ये अंदर की तरफ आपके फोल्ड नहीं होंगे। तो इसके लिए आपको थोड़ा सा चेंजेस करना होगा। क्या करना होगा आपको, ये देखिए जब आपने ये सिलाई लगाई, सिलाई लगाने के बाद ये जो पॉकेट के कपड़े को आपने अंदर की तरफ फोल्ड करना है, ये देखिए इस तरह से। इससे क्या है कि आपकी जो सिलाई है वो लगेगी गुम। अब इस कपड़े को आपने इस प्रकार से सीधा करना है, इससे क्या है कि आपका जो पॉकेट है बिल्कुल गुम तरीके से लगेगा और फिनिशिंग भी इसमें अंदर अच्छी आएगी। ये देखिए अब इसके ऊपर आप सिलाई लगा सकते हो इस प्रकार से। तो फ्रेंड्स अब आपको मैं दिखाता हूँ इस पॉकेट का थोड़ा सा प्रारूप, इसका जो किस प्रकार से लुक है। ये देखिए इस प्रकार से देखिए ये लेफ्ट हैंड की पॉकेट मैंने लगाई है अभी, और नीचे की जो सिलाई है ये भी आपकी आप देख सकते हो गुम बनी है। अब आपको क्या करना है, अब आपको ये जो साइड से अलग हिस्से हुए पड़े इनको आपस में अटैच करना है एक सिलाई लगाते हुए। ये देखिए इस प्रकार से इनको सबको बराबर पकड़े इस प्रकार से, और सीधी एक सिलाई आपको लगानी है इस तरह से, ताकि साइड के जो हिस्से अलग हैं वो जुड़ जाएँ। तो फ्रेंड्स जो साइड से ये इस तरह से जुड़ चुके हैं सारे के सारे, आप देख सकते हो। अब इसके बाद आपको नेक्स्ट काम क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए पॉकेट बिल्कुल रेडी है। अब साइड से भी इसको मैंने जोड़ लिया था। अब आप देख सकते हो ये हिस्सा है ना जो, ये हिस्सा से अलग है, तो इस हिस्से पे भी आपको इस प्रकार से सिलाई लगानी है ताकि इसके साथ बिल्कुल फिक्स ये हो सके।
तो दोस्तों ये देखिए लेफ्ट हैंड की जो पॉकेट है वो मैंने लगा ली है, बहुत आसान तरीके से मैंने आपको लगानी बताई है। सेम इसी प्रकार से आपको राइट हैंड की पॉकेट भी लगानी है। तो फ्रेंड्स राइट ये देखिए और ये है लेफ्ट, दोनों तरफ मैंने पॉकेट लगा ली है। पॉकेट लगाने के बाद अब आपको करना क्या है, अब आपको दोस्तों इसका जो क्रोच एरिया है इसको जोड़ना है, यानी इसके आसन को आपने जोड़ना है किस प्रकार से, कोई से भी हिस्से को एक दूसरे के ऊपर इस प्रकार से रखें और यहाँ से आपको सिलाई लगानी है बिल्कुल सीधी इस प्रकार से राउंड में घुमाते हुए। सिलाई चाहे आप ऊपर से शुरू कर सकते हो चाहे नीचे से कर सकते हो, सिलाई को पूरा आपको कवर करना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको उठाना है इसका पीछे वाला पोर्शन। ये देखिए इसका जो पीछे वाला हिस्से है आप देख सकते हो, इसमें भी आपको इसी प्रकार से सीधी सिलाई लगानी है। ये देखिए राउंड में घुमाते हुए। तो दोस्तों सिलाई लगाने के बाद मैं आपको बताता हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए क्रोच एरिया की सिलाई मैंने लगा ली है, ये इसका बैक वाला पोर्शन है और इसको इस प्रकार से अब आप रखें सीधा, ठीक है। और ये जो उसका फ्रंट वाला पार्ट है इसमें भी देखिए मैंने क्रोच एरिया की सिलाई लगाई थी और इसके ऊपर आपको इसे इस प्रकार से रखना है। ये देखिए आप देख सकते हो इसको मैंने कैसे रखा है, ये सिलाई से सिलाई आपकी मिलनी चाहिए। देखिए इस प्रकार से ये बिल्कुल रखा है मैंने सीधा और इसको रखा है मैंने इसके ऊपर इस प्रकार से उल्टा। अब इसमें आपको लगानी है साइड की सिलाई। ये साइड की सिलाई आपको देखिए आप चाहें इसके ऊपर से स्टार्ट कर सकते हो या फिर साइड की सिलाई आप नीचे से भी स्टार्ट कर सकते हो। बिल्कुल सीधी आपको सिलाई लगानी है। सिलाई लगा के मैं आपको दिखाता हूँ। फ्रेंड्स ये सिलाई लगाते समय बस आपको ध्यान रखना नीचे की जो पॉकेट साथ में नहीं सिलनी चाहिए। ये देखिए इस प्रकार से सिलाई लगानी। फ्रेंड्स साइड की सिलाई मैंने लगा ली है। साइड की सिलाई लगाने के बाद इसका जो लुक है कुछ इस प्रकार से आपको नजर आएगा। ये देखिए पॉकेट आसानी से एक इधर लग चुकी है और एक इधर लग चुकी है। अब फ्रेंड्स इसमें आते हैं नीचे की तरफ। नीचे आपको क्या करना है, नीचे आपको ये देखिए हमने जो जितना भी कपड़ा एक्स्ट्रा लिया था ये निशान आपको दिख रहा है, इतना आपको इसको फोल्ड करते हुए इस प्रकार से फोल्ड करना है और सीधी सिलाई आपको लगा लेनी है। दोनों तरफ सिलाई लगानी है दोनों ही पार्ट में। सिलाई लगाने के बाद दोस्तों मान लीजिए आपने इसमें सिलाई लगा ली अंदर की तरफ इस प्रकार से ना, सिलाई लगाने के बाद फिर बिल्कुल आसान है आपको यहाँ से सीधी सीधी एक सिलाई स्टार्ट करनी है आपको और इसका ये जो क्रोच एरिया है इस क्रोच एरिया से मिलाते हुए आपको इस सिलाई को नीचे की तरफ कंप्लीट कर देना है, जो कि बहुत ही आसान होता है। इसके बाद दोस्तों ये काम जब आप कर लोगे तो मेन काम होगा इसका ऊपर का, वो मैं आपको बताता हूँ। फ्रेंड्स आप देख सकते हो पैंट लगभग तैयार है। नीचे से इसकी जो क्रोच एरिया की सिलाई है वो भी मैंने कंप्लीट कर ली है। अब दोस्तों इसमें ऊपर का जो काम है बिल्कुल आसान है। देखिए आपको पता है हमने इसको ऊपर से जब फोल्ड करा था तो फोल्ड करने के लिए जो एक्स्ट्रा कपड़ा रखा था हमने, तो दोस्तों आपको ये निशान दिख रहा होगा, इस निशान से बस आपको करना क्या है, जिस प्रकार से हम सलवार का जो नेफा होता है या फिर बेल्ट जब हम बनाते हैं उसको फोल्ड करते हैं, उतना ही आपको बिल्कुल इसको इस प्रकार से फोल्ड करना है। देखिए और बिल्कुल आसानी से ये फोल्ड हो जाएगा। ये मैं आपको फोल्ड करके दिखाता हूँ। और जब आप इसको फोल्ड करोगे तो फोल्ड करते समय बस आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जैसे मान लीजिए आपने यहाँ से सिलाई स्टार्ट करी, मैं आपको निशान लगा के दिखाता हूँ इस जगह से, ठीक है। तो आपको सिलाई लाकर इस निशान पर ख़त्म नहीं करनी, आपको थोड़ा सा बीच में गैप देना होगा लगभग दो इंच का, क्योंकि दोस्तों इस बचे हुए गैप से हम इसके अंदर से इलास्टिक को पिरोएंगे।
फ्रेंड्स आप देख सकते हो ऊपर से जो नेफा था इसका वो मैंने फोल्ड कर लिया, जो थोड़ी सी इसमें जगह मैंने छोड़ी है, ये जगह छोड़ी है मैंने लास्टिक डालने के लिए। अब लास्टिक डालने का जो तरीका दोस्तों बिल्कुल आसान है। पहले मैं आपको बताता हूँ कि लास्टिक आपको लेनी कितनी है। आप देख सकते हो फ्रेंड्स मेरे पास ये लास्टिक है, ठीक है। आप देख सकते हो बीच में इसमें मैंने जोड़ लगाया क्योंकि लास्टिक थोड़ी कम थी इसलिए इसमें बीच में मैंने जॉइंट लगा दिया है। अगर आपके पास भी कभी लास्टिक कम हो तो जोड़ लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि लास्टिक अंदर चली जाती है। टोटल कमर है दो, दोस्तों बत्तीस इंच, लेकिन जब भी आपने लास्टिक लगानी होती है फुल इस तरह से जो कमर होती है जैसे बत्तीस है तो आपको लगभग तीन या फिर चार इंच लास्टिक कम लेनी है। तो ये देखिए मैं जो लास्टिक लूँगा वो लूँगा इसमें मैं चार इंच कम यानी कि अट्ठाईस इंच। तो ये देखिए अट्ठाईस इंच पर मैंने एक निशान लगा दिया, ठीक है, और यहाँ से इसकी मैं करूँगा कटिंग। अब इस लास्टिक को दोस्तों पिरोना कैसे, बिल्कुल आसान है। मेरे पास एक आप देख सकते हो एक सेफ्टी पिन है और सेफ्टी पिन को आपने इस प्रकार से इसके साथ अटैच कर दिया। अब ये जो छोर है इस छोर से आपको इसके अंदर लास्टिक को डालना है, जो कि बहुत ही आसान है। इस प्रकार से इधर से लास्टिक को आप डालें और एक छोर से लास्टिक को डालना है और दूसरे छोर से लास्टिक को निकाल लेना है। फ्रेंड्स इस प्रकार से ये आप देख सकते हो लास्टिक को मैंने आर पार कर लिया है। अब ये जो लास्टिक के दो अलग अलग जॉइंट है इनको आपस में इस प्रकार से आपको रखना है और सीधी सिलाई लगानी है। सीधी सिलाई लगाने के बाद ये लास्टिक आपके अंदर चली जाएगी और जो बची हुई जगह है उसके ऊपर भी आप सीधी सिलाई कर देंगे तो इस प्रकार से आपकी जो कंप्लीट ये जो है लास्टिक इसके अंदर फिट हो जाएगी। ये सारा प्रोसीजर आपको मैं करके दिखाता हूँ मशीन पर। तो फ्रेंड्स ये देखिए पूरी की पूरी लास्टिक इसके अंदर इस प्रकार से एडजस्ट हो चुकी है। अब इसके अंदर लास्ट की एक सिलाई रह गई है, वो सिलाई लगानी बहुत ज़रूरी होती है दोस्तों, क्योंकि अगर ये सिलाई नहीं लगाओगे तो लास्टिक अपनी फिक्स जगह नहीं बना पाएगी। आपको करना कुछ नहीं है, किसी भी जगह से आप सिलाई स्टार्ट कर सकते हो। जैसे कि ये देखिए मैं यहाँ से सिलाई स्टार्ट करूँगा, ये देखिए आपको करना क्या है, ये जो गैदर्स हैं पहले इन गैदर्स को आपने इस तरफ सरकाना है और उसके बाद बिल्कुल सेंटर में बीचों बीच आपको इसके सिलाई लगानी है, ताकि दोस्तों इसका जो लुक फर्स्ट क्लास आ सके रेडीमेड वाला। ये देखें तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो फुल इलास्टिक वाली जो हमारी पैंट है कंप्लीट हो चुकी है। इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ रह गई है इंटरलॉक और प्रेस। दोस्तों इंटरलॉक और प्रेस करने के बाद इसको पहनने के लिए बिल्कुल रेडी है ये पैंट। अगर दोस्तों आपको हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.